कपड़े फाड़ के। हिंदुस्तान कहाँ पे बसता है? हिंदुस्तान कहाँ पे बसता है? दिल में। तिरंगे की इज्जत इस दिल में है। इस दिल से इस तिरंगे को कोई निकाल नहीं सकता है।
जो वीडियो आपने देखा वो हमारे एक मुस्लिम भाई का है। वो वीडियो दिखाने का मतलब ये है क्योंकि आजकल माहौल ऐसा बना दिया गया है कि मुस्लिमों पर नज़र पड़ते ही उनको देशद्रोही और पत्थरबाज की भांति देखने का माहौल कुछ ताकतों के द्वारा बनाया जा रहा है। इस देश का मुसलमान और इस देश का हिंदू दोनों कट्टर देशभक्त हैं और इस देश के लिए मर मिटने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जो मुसलमान भाई हमारे इस देश में हैं वो इस हिंदुस्तान में बाई चॉइस हैं, बाई फोर्स नहीं है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब बंटवारा हुआ तो हमारे पास ऑप्शन नहीं था, हमारे मुस्लिम भाइयों के पास ऑप्शन था कि वो जा सकते थे, पर वो यहाँ रुके। क्यों? क्योंकि उनके पूर्वजों ने बड़े ही एक एक कतरे से इस ज़मीन को सींचा है और हमें आज खुशी से स्वतंत्रता के माहौल में सांस लेने के योग्य बनाया है। तो जो भी ताकतें हैं जो इस देश को तोड़ना चाहती है, धर्म के नाम पर किसी की राष्ट्रवाद को परखना चाहती हैं, उनको कामयाब नहीं होने देना है। आज 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस को हम सबको प्रण लेना है कि हम भाईचारे के साथ रहेंगे, मिलजुल कर रहेंगे। जो नफरती ताकतें हमारे समाज को तोड़ना चाहती हैं उनको फिर से इस देश का विभाजन करने हम नहीं देंगे। जिस नूह मेवात में आज जो इंसिडेंट 31 जुलाई को हुआ था, उसके बाद जिस तरीके से बुलडोज़र चलाया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी महापंचायत में पहुंचकर ऐलान कर रही है कि फिर से हम यात्रा निकलवाएंगे, बुलडोज़र फिर से चलवाएंगे और चुन चुन कर ऐसी कार्रवाई करेंगे कि पुश्ते तक याद रखेंगी। पर वहीं हमारे इंसानियत से भरे हिंदू और मुस्लिम सच्चे देशभक्त, जिन्होंने संघियों ने जिस तरह से हमारे हिंदू और मुस्लिम भाइयों के घर तोड़े हैं, उनको फिर से बनवाने का काम कर रहे हैं। ये होते हैं असल देशभक्त। जिनके पास आज सत्ता है, आप ये मत सोचिए वो ही असली देशभक्त हैं, वो ही असल राष्ट्रवादी हैं, वो ही असली हिंदू हैं। कुर्सी पर जो लोग आए हैं उनसे पहले बहुत आए हैं, बाद में भी बहुत आएंगे। सरकारें आई हैं, सरकारें जाती रहेंगी, पर ये देश रहेगा, इस देश का लोकतंत्र हमेशा रहेगा। उसको बनाए रखने का जिम्मेदार और उसका बोझ सारे हमारे कांधों पर है, हर वर्ग के ऊपर है, हर समुदाय के ऊपर है, हर जाति के ऊपर है। जिस नूह के मुसलमानों को आज एक देशद्रोही प्रदर्शित किया जा रहा है, उनकी वीडियो आपके स्क्रीन पर ये चल रही है। ये पिछले साल 15 अगस्त की वीडियो है। किस तरह से खुशी से वहाँ का मुस्लिम समुदाय, हर वर्ग के लोग, बच्चे, बूढ़े, नौजवान सब खुशी से तिरंगा लहरा रहे हैं। और 15 अगस्त को एक बहुत ही खुशी के माहौल के साथ मना रहे हैं। इस वीडियो के स्टार्टिंग में हमारे मुस्लिम भाई की जो वीडियो मैंने दिखाई, वो दिखाने का मतलब यही था और उनका खुद का इस तरह से अपने आप को प्रदर्शित करना कि यहाँ हिंदुस्तान बसता है और कुर्ता फाड़ना उन नफरती ताकतों के लिए एक संदेश है कि देख लो तुम कितना भी अत्याचार कर लो, तुम हमारे दिल से हिंदुस्तान को नहीं निकाल पाओगे। ये वीडियो आप एक बार फिर से देख लीजिए।
कपड़े फाड़ के, ये कपड़े फाड़ के हिंदुस्तान कहाँ पे बसता है? हिंदुस्तान कहाँ पे बसता है? दिल में। तिरंगे की इज्जत इस दिल में है, इस दिल में है, है इस दिल से कोई निकाल नहीं सकता है। इस दिल से इस तिरंगे को कोई निकाल नहीं सकता है।
देख लिया वीडियो आपने। और एक मुख्य बात आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो ताकतें जो इस देश को तोड़ना चाहती हैं वो असल कौन है और उनका राष्ट्रवाद आखिरकार कितना प्रमुख है। आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, ये आदमी जो है, ये संगठन जो है, ये अपने आप को असल राष्ट्रवाद बताकर इस देश के अल्पसंख्यकों पर अत्याचार करने में जरा सा भी नहीं चूकते। तो आज 15 अगस्त पर इनकी चलिए हम पोल ही खोल देते हैं, ये कितने राष्ट्रवादी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे भारतवर्ष से अपील की थी कि आप तिरंगा झंडा अपने घर पर लहराइए और सोशल मीडिया पर अपनी डीपी को तिरंगा में रंग दीजिए, यानी कि हमारे नेशनल फ्लैग को डीपी बना लीजिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये ट्विटर हैंडल है, साफ तौर पर देख सकते हैं। हमारे प्रधान सेवक हैं प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल का, फेसबुक हैंडल का डीपी तिरंगे को बनाया है। तो क्या आरएसएस जो हिंदुत्व का एजेंडा हमेशा सेट करती रहती है, मुसलमानों को इस देश से किस तरह से निकालने पर आमदा रहती है, अत्याचार करने पर आमदा रहती है, उनका ये ट्विटर हैंडल है। इन्होंने आज भी अपनी डीपी नहीं हटाई है, वहीं सनातनी वाला झंडा लगा रखा है, इस देश का झंडा नहीं लगाया है। ये है इनका राष्ट्रवाद, ये है तिरंगे के प्रति इनका आदर, ये इनकी खोखली राष्ट्रवाद का प्रतीक है। इस देश की आज़ादी के लिए जब हमारे पूर्वज लड़ाई लड़ रहे थे कंधे से कंधा मिलाकर, उस समय ये लोग अंग्रेज़ों के साथ खड़े हुए थे। जब हमें आज़ादी मिलने वाली थी उस समय उस आज़ादी से ये लोग खुश भी नहीं थे। क्यों? क्योंकि इन लोगों का कहना था कि जिस मुल्क को आप आज़ाद कर रहे हैं और उसमें महिलाओं को अधिकार दे रहे हैं, संविधान के तहत आप एक समुदाय को उनका ऊपर अपलिफ्टमेंट करने के लिए उनको अधिकार दिया जा रहा है, हम ऐसी आज़ादी नहीं चाहेंगे। और इनके जिस तरह से योगदान को स्वतंत्रता आंदोलन में आका जाए तो कोई चित्र आप ढूंढ नहीं पाएंगे।
आज बहुत सारी वीडियो हमने देखी, बहुत आ, मैं कह रहा हूँ देशभक्ति के साथ उनमें गाने लगे हैं, तस्वीर लगी है, वीडियो लगी है, पर <laughs> बहुत सारी मेहनत करने के बाद भी किसी संघ वाले को स्वतंत्रता सेनानी के रूप में इस देश का गोदी मीडिया और भारतीय जनता पार्टी के सारे सरगना और IT cell भी नहीं ढूंढ पाए। नील योगदान है इनका आज़ादी के लड़ाई में। ये अंग्रेज़ों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं और यही आरएसएस वाले आज मुसलमानों से देशभक्त होने का सर्टिफिकेट मांग रहे हैं। इस देश के अल्पसंख्यकों को कुचलने पर आमदा रहते हैं। हिंदू राष्ट्र इस देश को बनाना चाहते हैं। इस देश के मुसलमानों को, सिखों को, ईसाइयों को, जैनों को, बुद्धों को कहाँ छोड़कर आएँगे फिर आप? क्या 40 करोड़ की जो आबादी हिंदुओं के अलावा जो रह गई उन्हें इस देश से निकाल देंगे? और तुम्हारा स्वतंत्रता आंदोलन में इस देश की आज़ादी में कोई योगदान ही नहीं है तो तुम कौन होते हो इस देश के अल्पसंख्यकों से या किसी भी एक नागरिक से उनकी देशभक्ति का सर्टिफिकेट मांगने वाले? ये आरएसएस की सच्चाई थी। और विश्व हिंदू परिषद और हिंदू महासभा, यानी कि कुछ ये हिंदूवादी संगठन है जिनमें बजरंग दल भी आ जाता है, ये जिस तरीके से आपकी देशभक्ति के ऊपर लेकर शक करते हैं, किसी के ऊपर सिख की पगड़ी हो जाए या फिर मुसलमान के ऊपर टोपी हो जाती है तो उसको शक सी नज़र से देखने लग जाते हैं, उसके देशभक्ति और राष्ट्रवाद को राष्ट्रवाद मानने के लिए तैयार नहीं रहते। उनकी असल हकीकत क्या है आपको बताऊंगा मैं। हिंदू महासभा या ये तमाम हिंदूवादी संगठन उन्नीस जो 15 अगस्त है उस तारीख को आज़ादी दिवस के रूप में मानते ही नहीं, नहीं 26 जनवरी को मानते हैं गणतंत्र दिवस के रूप में। क्यों? क्योंकि 26 जनवरी को इसलिए नहीं मानते कि ये नहीं चाहते कि संविधान ने सबको जो बराबर अधिकार दिया है वो संपूर्णता से लागू हो, इसलिए 26 जनवरी को नहीं मनाते। 15 अगस्त को क्यों नहीं मनाते? क्योंकि 15 अगस्त को इनका मानना है कि हम असल में आज़ाद नहीं हुए थे, हम आज़ाद उसी दिन होंगे जिस दिन ये देश हिंदू राष्ट्र घोषित हो जाएगा, सनातन धर्म का एक प्रमुख एजेंडा लेकर सनातन राष्ट्र घोषित हो जाएगा। ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ ये बातें मैं, सुन लीजिए हिंदू महासभा के नेशनल सेक्रेटरी की जुबानी।
अखिल भारत हिंदू महासभा 26 जनवरी हो या 15 अगस्त हो, इसका सेलिब्रेशन नहीं करती है। क्यों? क्योंकि हिंदू महासभा का मानना है कि 15 अगस्त उन्नीस को देश आज़ाद नहीं हुआ था। हिंदू महासभा का मानना था कि संविधान के अंदर अखंड हिंदू राष्ट्र की कल्पना होनी चाहिए, सनातन संस्कृति का उसके अंदर मिश्रण होना चाहिए, जो उसमें रखा नहीं गया है। इसलिए हम 26 जनवरी हो या 15 अगस्त हो, इसका सेलिब्रेशन हिंदू महासभा नहीं मनाती।
सुन लिए उच्च विचार आपने। और ये ही लोग हैं जो आपके ऊपर आजकल पिंच कर करके आपको इस देश से खदेड़ना चाहते हैं, अल्पसंख्यकों से नफरत करते हैं, संविधान से ये लोग नफरत करते हैं। 26 जनवरी और 15 अगस्त नहीं मनाना चाहते, इस स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगा नहीं लगाना चाहते अपनी सोशल मीडिया पर, तो आप मुझे बताइए हमें इनको अपनी देशभक्ति का सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत ही क्या है? ये खुद देशद्रोही अगर इस तरह से प्रदर्शित हो रहे हैं तो हम क्यों इनके आगे आकर और जिस तरह से ये वातावरण बनाकर एक आडंबर खड़ा करके कुचलने की तैयारी कर देते हैं, किसी तरह इनकी सत्ता हाथ लग गई है, तो क्यों हम इनके आगे घुटने टेके? एक बार इस देश का बंटवारा हो चुका है धर्म के नाम पर, दोबारा बंटवारा कब होगा, किस तरह से पहले वाला बंटवारा हुआ उसको जानना जरूरी है। उन्नीस सौ सैंतालीस को जब बंटवारा हुआ था वो इन्हीं धार्मिक कट्टरपंथियों की वजह से हुआ था। दोनों तरफ के मुस्लिम समुदाय में भी कट्टरपंथी थे और हिंदू समुदाय में भी कट्टरपंथी थे। उनके कारण ही हमें बंटवारा झेलना पड़ा, क्योंकि उनकी हठधर्मिता की वजह से ही धीरे-धीरे उनके विचार बाकी लोगों में फैले और उनके पीछे आकर पहले हजार लोग खड़े हुए, फिर दसों हजार हो गए, फिर लाख हो गए, फिर करोड़ों हो गए दोनों तरफ, और आपस में हर रोज़ भिड़ने लगे। आपकी स्क्रीन पर देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या कहा था जब हमारा देश आज़ाद हुआ था। तो हमने मान लिया कि ठीक है, अलग घर लेकर अगर अपना भाई शांत हो जाता है और अपना घर संभाल लेता है तो हम अपना घर संभाल लेंगे, लेकिन हमने यह बात इसी उम्मीद से मानी थी कि हम शांति से अपना काम करेंगे, उसमें हमारी गलती हुई। टुकड़े करने के बाद हमने वह काम किया जो नहीं कर रहा था। क्या काम किया, किस तरफ इशारा कर रहे हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल का इशारा आज का जो माहौल बना हुआ है ठीक उसी तरफ से है। आज़ादी के बाद सरकारें आई और हिंदू और मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति शुरू हो गई। मैं यहाँ किसी पार्टी का पक्ष रखने के लिए नहीं आ रहा हूँ। जवाहरलाल नेहरू की सरकार जिस समय पर हुआ करती थी, खुले आम उस समय मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति हुई, मैं सार्वजनिक तौर पर यह कह सकता हूँ। और उसके बाद इसकी झलक बाकी की यूपीए सरकार में देखने को मिली। और जब से जनसंघ का जन्म हुआ है 1952 से, पैरेलल में हिंदू तुष्टिकरण की राजनीति हुई। अगर सरकार इनको हाथ नहीं लगी भारतीय जनता पार्टी को, तो रथ यात्रा निकाली गई, बाबरी मस्जिद ढहाई गई, और उसके पैरेलल में और भी एकता यात्रा के नाम से कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर के लाल चौक तक हमारे यही मोदी जी चले थे। पता नहीं कितने लोग इन दंगों में मारे गए इन यात्राओं के साथ। ये इस तरह की यात्रा नहीं थी जो राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की थी, उनमें दंगे हुए थे। रथ यात्रा में किस तरह से कितने कार सेवक मारे गए और कितने मुस्लिम समुदाय के लोग मारे गए, बाबरी मस्जिद ढहाई गई और उसके बाद किस तरह से पूरे देश में दंगे भड़के, मुसलमान भी मारे गए, हिंदू भी मारे गए।
तो जिस चीज़ से बचने के लिए, इसी गृह युद्ध से बचने के लिए हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने बंटवारा स्वीकार किया था कि देखिए इस घाव को तो आप हम किसी न किसी तरह सह ले रहे हैं, बाकी आगे आने वाला समय भाईचारे का होगा। पर आज हमने क्या बना दिया इस देश को? आज अगर हम अमन और चैन चाहते हैं तो कुछ ताकतें धर्म के नाम पर इस देश को फिर से तोड़ने में लगी है। हिंदू राष्ट्र का सरेआम उद्घोष होने लगा है। क्या भारतीय जनता पार्टी भी नहीं मानती कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा आज़ाद हुआ था देश? जिस दिन हिंदू राष्ट्र बनेगा उसी दिन ही आज़ाद मानेंगे। 2014 के बाद जो हिंदू बने हैं नए नए, क्या उससे पहले उनका राष्ट्रवाद किसी बिल में छुप गया था? क्या हिंदू राष्ट्र बनने से ही इस देश का भला होगा? क्या 26 जनवरी को भारतीय जनता पार्टी भी गणतंत्र दिवस नहीं मनाएगी, नहीं मानती संविधान को? लग तो ऐसा ही रहा है। आज जिस तरह से चुन चुनकर अल्पसंख्यकों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, नूह में जो हमने देखा वो इसका ताज़ा तरीन उदाहरण है। अगर सत्ता आपके अगर हाथ में लग गई है तो संविधान को आप यूं ताक पर रखेंगे? किसी भी सभ्य समाज में और किसी भी सरकार को यह शोभा नहीं देता। और लात मारकर सरकार को लाइन पर लाना हमारा कर्तव्य है, क्योंकि हम रहेंगे कुर्सी पर। जो लोग आज हैं वो कल रहे न रहे, हम परमानेंट हैं, आप परमानेंट हैं। इस देश का हर समुदाय और हर जाति का व्यक्ति स्थायी है। और जो हमारी वोट के ऊपर ही, हमारी ताकत से ही जिनको आज संवैधानिक तरीके से कुर्सी मिली हुई है, आज वो हमारे ऊपर अत्याचार कर रहा है, चुन चुन कर टारगेट किया जा रहा है। हिंदू और मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण जो बंटवारा हमने झेला था, आज उसी की तरफ हमें धकेला जा रहा है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने साफ तौर पर कहा था कि अगर हम बंटवारे को स्वीकार नहीं करते तो पूरे देश में गृह युद्ध होते। एक आज तो मान लीजिए उन्नीस सौ सैंतालीस में दो टुकड़े हुए हैं, उसके बाद कई टुकड़े इस देश के करने पड़ते। उसी तरफ हम बढ़ रहे हैं, उसी तरफ भारतीय जनता पार्टी, इस देश की मौजूदा सत्ताधारी पार्टी, अपनी कुछ तथाकथित हिंदू संगठनों के सहारे उसी गृह युद्ध में हमें धीरे धीरे धकेलती जा रही है। ये सच्चाई है, आंख खोलकर देख लीजिए। ज़रूरत है सेकुलर आदमियों की, ज़रूरत है उन लोगों की जो अमन और चैन और भाईचारा इस देश में चाहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ऐसे लोगों की ज़रूरत है। राजनीति इस्तेमाल करके फेंक देती है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो या फिर भारतीय जनता पार्टी हो। दोनों ने अलग अलग समय में तुष्टिकरण की राजनीति की है, जिसके कारण उन्होंने कट्टरपंथियों को पकड़ा है। एक पार्टी ने मुस्लिम समुदाय के कट्टरपंथियों को पकड़ा तो दूसरी हिंदू समुदाय के कट्टरपंथियों या धर्मगुरुओं को पकड़ करके उनके विचार पूरी तरह से समाज में लागू करना चाहती है। और धर्म का मामला ही ऐसा होता है, आम जनता एक भेड़ चाल की तरह उनके पीछे चल जाती है और कब एक भीड़ पता नहीं दंगे करके किसी भी मस्जिद को ढहा दे या मंदिर को ढहा दे, कुछ पता नहीं चलता इसका।
कट्टरपंथी किसी भी धार्मिक का अंधापन होती है, ये देश को गर्त में लेकर जाती है, गृह युद्ध में तब्दील कर देती है, टुकड़े करने के लिए मजबूर कर देती है। कुर्सी भोगने के लिए जो लोग आज इस देश को बांटना चाह रहे हैं उनको रोकिए। आज स्वतंत्रता दिवस पर ये अपने मन में प्रण लेकर आप लगे रहिए, भाईचारे का संदेश दीजिए और हमेशा जो लोग भाईचारे की बात करते हैं, सभी समुदायों को एकजुट करने की कोशिश करते हैं, उनका साथ दीजिए। बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे लोग के की सोच है, विचार है। मुस्लिम समुदाय को पता नहीं, मैं यहाँ पर सार्वजनिक तौर पर बता नहीं सकता, जिस तरह से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में संदेश भेजे जाते हैं लोगों का माइंड वॉश करने के लिए, युवा पीढ़ी को सिर्फ धर्म में ही उलझा कर रखने के लिए, वो बहुत खतरनाक है। अपने बच्चों को बचाइए, अपने परिवार वालों को शिक्षा दीजिए अमन और चैन और भाईचारे की। भारतीय जनता पार्टी से जो लोग जुड़े होंगे और हिंदुत्व की राजनीति में शामिल होंगे, वे अक्सर मुसलमानों की किताब पर टारगेट करते हुए मिलेंगे। एक प्रमुख ये पहचान है। आपको ये कहते हुए मिलेंगे कि आप इनके साथ कितना ही भाईचारा निभा लीजिए, ये आपके साथ कभी भाईचारा नहीं निभाएंगे, इनके ऊपर बात आएगी तो पलट जाएंगे। इस तरह की बातें व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में आती हैं। लोगों के अंदर भय बैठाया जा रहा है कि ये कौम तो आतंकवादी ही है, इसका छोटा से लेकर बड़ा हर व्यक्ति इस देश के प्रति राष्ट्रभक्त हो ही नहीं सकता। पर ऐसा नहीं है। सच्चाई जब आप एक मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति के साथ बैठकर बतियाएंगे और जब भी आपको उनकी ज़रूरत पड़ेगी या उनको आपकी ज़रूरत पड़ेगी, आपको उनकी ज़रूरत पड़ेगी, तो उस समय पर आप विश्वास करना, कही हुई बातें, कानों सुनी बातों पर विश्वास नहीं करना है, यूज करके प्रैक्टिकल करके देखना है। तभी अगर आपके मन में कोई मनसा है, आशंका है, वो दूर हो पाएगी और इसी भाईचारे के साथ आपको भी लगेगा कि हमें सद्भाव और सौहार्द के साथ ही इस देश को मजबूत करना है, नफरती ताकतों को सबक सिखाना है और जो धर्म की राजनीति करते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म की करती हो, उनको मजबूर करना है क्षेत्रीय मुद्दों पर, धरातल के मुद्दों पर, विकास के मुद्दों पर, महिला सुरक्षा, रोजगार और महंगाई जैसे चीज़ों से लड़ने के लिए हमें सत्ताधारी पार्टी या विपक्ष को राजनीति करने के लिए मजबूर करना है। ये सच्चाई है। आज कर लोगे तो आज भला हो जाएगा, भविष्य में करना पड़ेगा, नहीं तो गृह युद्ध का सामना आपको करना पड़ेगा। जय हिंद, वंदे मातरम।